हाई एवरिवन आज हम मुगल मिनियेचर पेंटिंग की सीरीज में नेक्स्ट पेंटिंग करेंगे मैरिज प्रोसेशन आफ दाराशिको वेरी वेरी इंपोर्टन पेंटिंग बहुत बार अलग लग तरह से इस पेंटिंग पे क्वेशन बोर्ड में आता रहा है सबसे पहले मेंट पॉइंट्स आर्टिस्ट हाजी मतनी मीडियों वाटर कलर ऑन पेपर टेकनीक टेंपरा टाइम पिरिए 1740 तू 50 एडी और शाजहांस टाइम भी लिख से जा सकते हैं और प्रोविंशिल मुगल भी कर्टिसी नाशनल म्यूजियम न्यू डेली सबसे पहले जल्दी से बात कर लेते हैं सबजेक्ट मेटर की सो ये पेंटिंग एक हिस्टॉरिकल पेंटिंग की कैटेगरी में आती है और एक मास्टर एक्जेम्पल है मिनियेचर पेंटिंग की क्राउडी कॉम्पोजिशन की लाइफ के एक important incident की एक celebration को दिखाने की या दर्शाने की Marriage procession of दारा शिको नाम से ही clear है कि इसमें दारा शिको के बारात को बनाया गया है और कहते हैं इनकी शादी 1633 में हुई थी नादीरा बेगम से और एक बात बताओं किताबों में लिखा है कि शाजहां के सबसे बड़े बेटे दारा शिको की शादी मुगल सल्तनत की सबसे महंगी शादी मानी जाती है इतिहासकार लिखते हैं कि इनकी शादी में इतने पटाके छोड़े गए थे कि रात में भी दिन जैसी रोशनी फैल गई थी और कहते हैं कि उस जमाने में इनकी शादी में 32 रुपे खर्च हुए थे और ये शादी आठ दिन तक चली थी अब ये सब बताने का परपस मेरा यहां है कि जिस तरह से ये इवेंट हुआ या जो ये शादी मनाई गई और उसका पिक्चराइजेशन देखें आर्टिस्ट ने किस तरह से उसको चित्रित किया है एक पींटिंग में जो चलिए समझते हैं डिस्क्रिप्शन से कि किस तरह से इस पींटिंग को इस पूरे सीन को कमपोज किया गया है अब देखें इस पींटिंग को ध्यान से जैसे मैं कहती हूँ कि आपने बेटा पिक्चर को देखना है जब मैं बोल रही हूँ सो आप उस पेंटिंग में वो पॉइंट्स देखने की कोशिश करें जो मैं आपको समझा रही हूँ इससे आपको कभी भूलेगी नहीं पेंटिंग सो बेसिकली देखें तो ये पेंटिंग को दो सेग्मेंट में बटी हूई है ब्राइट साइड और ग्रूम साइड राइट साइड में दुलहन के परिवार को बड़ी संख्या में जिसमें फीमेल्स भी हैं मेल्स भी हैं पूरी तरह से सजे धजे बारात के स्वागत के इंतजार में दिखाया गया है। और लेफ्ट साइड में देखें शाही लोगों की बारात को आते दिखाया है। दाराशिको लीट कर रहे हैं इसको सबसे आगे डेकोरेटिव घोडे पर पूरी तरह से यूँ अलर्ट बैठे हैं। इनके साथ तीन अटेंडेंट्स चल रहे हैं जिनमें से एक ने घोडे को पकड़ा है, एक के पास चौरी है और एक मोबत्ती को पकड़े हुए है। दाराशिको को ब्रॉकेट का अंग रखा पहने और मोथियों की सहरा पहने हुए दिखाया है। और जो इनकी पगड़ी है वो भी मोथियों से ही जड़ी हुई है जिसमें पीछे देखे पंक भी लग रखा है। उनके एक हाथ में उन्होंने घोड़े की लगाम को पकड़ा है और दूसरे हाथ में रुमाल पकड़े हुए हैं। अब आप देखें ये फर्स जो में फिगर है जो डॉमिनीटिक फिगर है वो दाराशिक हो गया है। शाही लोग हैं घोड़ों पर सवार हैं और प्रॉपर रॉयल अटायर में बनाए गए हैं पगड़ियां अंग रखे इवन घोड़े भी डेकुरेटिव हैं। और इस बारात में जो फीमेल्स है ना उनको हाथियों पर पाल की पर बैठे दिखाया है पीछे नियर दो होराइजन ये पीछे देखें ध्यान से। डाक में ये जो मर्ज हो रहे हैं पीछे वहां। कुछ लोग हाथों में मुबतियां हैं, कुछ के हाथों में वादरी अंतर बजा रहे हैं, ढोल नगाड़े भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ ताली बजाते दिखाएं हैं। और एक बॉई को डांस करते हुए भी दिखाया गया है विद दे बीट आफ ड्रम्स। सो यह जितनी भी फिगर्स है ना, मुस्टली आप देखें तो एक चश्म हैं, बट कहीं कहीं डेट चश्म भी दिखता है, बट स्टिल प्रफाइल फेसे जादे हैं। सो यह हो गया फिगर्स का किस तरहां से कहां कहां दिखाई हैं या कैसे बनाई हैं। अब आते हैं अब बैगराउंड पर, तो आप देखें कि बैगराउंड में एक जबर्दस लाइटनिंग, फायर वर्क, स्ट्रीमर्स, रोमन कैंडल्स तक बनाई गई हैं। और यह जो स्मोक है, स्मोकी एफेक्ट और उस लाइटनिंग को आसमान में मर्ज होते दिखाया है। ब्रिलियंट डिपिक्शन है, डेकुरेटिव बॉर्डर हैं, कलर्स में इतनी मास्ट्री आप देखें, गोल्ड कलर को बहुत प्रॉमिनेंटली यूज किया गया है, जबकि वाइट, रेड, ग्रीन, मरून, टर्कॉइस, फिरोजी, नीला रंग यह सब लगाएं गए हैं। अगर आप गार्मेंट्स देखें, जूलरी देखें, मैं दो गहती हूँ, जितना बोलें इस पेंटिंग के बारे में उतना ही कम है, अदभुत चितरन, मतलब एक छोटी सी जगा पे एक तो इतना क्रावडी कॉमपोजिशन बनाना, उस तरह से इस सीन को लेना, और फिर जि इतने सारे रंगों में घुडों का चितरन है, और कपडों में देखें, डिजाइन्स, वेराइटी, कलर बैलनसिंग देखें, इचोज़ अपर्फेक्शन अन पैरलर कैलिबर ऑफ दे ग्रेट आर्टिस्ट, ओवरॉल देखें ना, इस पेंटिंग में तो जो उतसव के अफ जिसमें, तो यह पॉइंट्स आप लिख के जा सकते हैं, और इन पॉइंट्स पे आपको बहुत बार क्वेशन आ जाता है, कि इलेबोरेट देखें अर्टिस्ट अरेंचमेंट एंड एप्रिशेट अप्रिशेट देखें अप्रिशेट के लिए यह पेंटिंग आती है, त क्राउडी कॉंपोजिशन का पॉइंट लिखा जा सकता है, कलर स्कीम का पॉइंट लिखा जा सकता है, और जितना जिस तरह से यह एक्स्प्रेशन्स हैं, जिस तरह से यह मूवमेंट्स हैं, जिस तरह से एक्टिविटीज करते हुए दिखाया है, वो सब आप लिखके जा स सकते हैं और इसके इलावा अगर हम human life value की बात करें तो इसमें जैसे आपके textbooks में दे रखा है कि mutual respect in a family function one should welcome the guest with an open heart and one should follow discipline in the conduct. So ethical behavior के उपर मतलब maintain a structured and ethical environment. So इस सब के उपर आप लिखके जा सकते हैं and again I would say कि ये बहुत बहुत सुन्दर पेंटिंग है, कमाल का पेंटिंग है और एक बेस्ट और यूनीक example है प्रोविंशन मुगल स्टाइल की. So this is all about the marriage procession of Dara Shikho. Thank you.